कॉमेट वर्ड यूटिब चैनल कॉमेट वर्ड आपका एलजेब्रा का एलजेब्रा का एलजेब्रा एलजेब्रा बहुत लोग इसमें बहुत समझते हैं कि Advanced Mathematics का टॉपिक है मेरे से नहीं होगा या फिर examination में इसको छोड़ कर ही चलना है तो प्लीज आप छोड़ कर मत चले क्योंकि वे सारे कोशन ऐसे हैं जो कि recent examination में पूछे गया हैं इसी concept के ऊपर हैं और upcoming examinations के बहुत जादा important हैं तो प्लीज आप इस question को deal कर करने जा रहा हूं इस series को फिर आप playlist में देखना और इसके बाद मैं एक नया series आप लोग के लिए लेकर आया हूं जो कि आने वाले दो दिन के बाद आपके सामने आएगा यह जो आने वाला series रहेगा यह काफी ज्यादा interesting होगा अब इस पर काम चल रहा है तो please आप उसको द लिंख्या या आई बटर में आ रहा है तीन-तीन जगत से आपके पास resources है वहाँ जाओ 19 सेट और यह 20 सेट 20 सेट को देख लो क्योंकि 10-10 कोशिन करते हो एक total 20 सेट आपका 200 कोशिन हो जाएगे 200 कोशिन जो की बहुत ज्यादा help करेंगे आपको इधर उधर के कोई नहीं है य इसलिए प्लीज इसको देखो और आगे बढ़ने का कोशिस करो साथी साथ जब भी बैस का वीडियो आप देख रहे हो हाथ में copy और pen जरूर लेकर बैठा करो क्योंकि मेरे बताने से पहले वीडियो को पास करके आप खुद से बना लो और बनाने के बाद ये decide करो कि आपने अच्छा लगे तो भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि क्या है 10th quotient, quotient of the day होगा उसको भी आप खुछ से solve करें को सिस करना शबते हैं आज के पहले कोशिन की तरफ, first quotient of the day पहले कोशिन जैसे ही आहां देखते हैं क्या क्याता है, if p is equal to 99 then the value of p square plus 3p plus 3 और bracket क्यों क्या ह प्लस 3p square और प्लस 3p ये चीज़ आ जाएगा, अब यहां भी लिखने की ज़रत मुझे इसलिए पड़ी क्योंकि यहां से आप लोगों समझाना है, otherwise मैं देख करके इससे answer आपको बता सकता था कि p-1 का whole q हो जाएगा और ये आपको क्या answer आ जाएगा, ये आपको क्या answer आ लेकिन आपको जानने की ज़रत है कि यहां पर हो क्या रहा है, तो जैसे ही ये चीज़ आया, आपको एक formula पता होगा, p-1, यानि a-b का whole q, a-b का whole q का formula, I think आपको पता होना चाहिए, तो यह क्या हो जाएगा, aq, और यहां पर big 1 है, तो plus 1 और minus 1 मैंने कर दिया, इससे क्या ह हुआ कि इतना दूर जो है, यह आपको क्या हो गया, p-1 का whole q ho गया, और minus 1, और p-1, औTea, तो यह क्या हो जाएगा, plus, यहां में क्या हो जाएगा, plus, अब देखो ही, p-1 का whole q क्यों, तो यह क्या हो जाएगा, p-1, 99 plus 1 कितना हो जाएगा, और 100 का whole q हो जाएगा, इसма 2 times, और आप 0 लग जाएगा यादि 6-0 और माइनस वन और इसको जब माइनस करेंगे तो आपका एंसर कौन सारा जाएगा 6x9 तो ऐसे ही आप तो इसको बनाना है अब देखो यह कितना बड़ा कॉंप्लेक्स चीज लग रहा है और इसको कैसे मैं फ्रिक्वेंट टाइम में बना दूंगा जरा ध्याम देना अगर मैं एक प्लस बी प्लस सी जीरो कह रहा है तो वैल्यू पूटिंग से आप इसको बना सकते हैं वैल्यू पूटिंग करते वक बी का वैल्यू भी वन और सी का वैल्यू एक टें माइन अटे लेते हैं माइनस टू देखो तो वन प्लस फन टू और टू माइनस टू जीरो हो जाएगा सब्सक्राइब तो इसका वही चीज़ वहां लिखा जाएगा तो यह भी क्या हो जाएगा माइनस न और यह चीज़ को अगर मैं देखूं तो यह फर्स्ट वाला चीज़ है यह हो जाएगा अब यह भी क्या होजाएगा माइनस दिखा यहां पे क्या होजाएगा माइनस टी फ्रोट्रॉट्टि न डिखने टो इस थर पन जाएगा to 2, then the value of x to the power 12 plus 1 upon x to the power 12 is, अब इस question को जार धान से देखना, कि यहाँ पर क्या है 12 power, अब बोलो सर, इसका 12 कहां से करेंगे, यहाँ भी मैं value putting use करूंगा, देखो बड़ा आसान सा है, कि अगर मैं इस x को 1 मान लो, तो 1 plus 1 upon 1, is equals to क्या आजाएगा, 2 आजाएगा, yes और no, मैंने क्या तर लिया, 1 मान लिया है x को, तो यहाँ अगर 1 रखूंगा, तो 1 minus 1 upon 1, यह क्या आजाएगा, आपको solve करें, 0, 0 option में है, yes, आजाएगा, 0, तो देखो, मुझे अलग से बनाना भी नहीं पड़ा, मैंने question में इसको solve करें डाला, बस आपको थोड़ा सा value putting का दो चीज बताऊना चाहिए, कि denominator में 0 नहीं, और root के अंदर minus नहीं, बाकि आप value putting कर सकते हो, satisfy कराने के लिए, चलते हैं, हम लिए question क्यों, that is the question number 4 अगटे, तो यह question देखते हैं, क्या कैता है, 9 to the power x plus 2, अब यहां पे ध्यान दो कि यह क्या है, 9 to the power x plus 2, तो इसको मैं 9 to the power x into 9 to the power 2, इसको कम, यह 9 to the power x इधर आजाएगा, तो minus 9 to the power x is equals to क्या बचेगा, 240, और यहां 9 to the power x common लोंगा, तो यह 9 to the power x क्या हो जाएगा, 81 और minus 1 is equals to क्या हो जाएगा, 240, अब जर अध्यान दो कि 81 minus 1 कि इतना आजाएगा, 80, और 80 से 240 को ग्रॉस करोंगा, तो किते टाइम्स में जाएगा, 3 ताइम्स में, तो मैं इसकी 8 और half to the power half गरना है, अब इसको सर्फ करते हैं, तो यह क्या हो जाएगा, 4 times 4 का half power root करेंगे, 4 का क्या हो जाएगा, 2 that means option D, तो देख लो यह तरीका मैंने क्या उस किया है, इसी तरीका को आप यूस करना और जहाँ ना सौनगा है, अब ज़रा ध्याम दो कि A plus B plus C का अगर whole square होता है, तो फर्मुला क्या होता है, A square plus B square plus C square plus 2 AB plus BC plus CA, यह चीज फर्मुला होता है आपका, अब यहां पर ध्याम दो किसा-किसा value दे रखा है, किस पूरे चीज का value कितना दे रखा है, 69, A plus B plus C का value दे रखा है, 30 और यह 30 रखेंगे, तो 30 का इस पर क्या हो जाएगा? 169 is equal to plus 2 और जो चीज आपसे पूछा जा रहा है, वो यहां पर है AB plus BC plus CA, जो पूछ रहा है, तो अगर 169 में से 69 minus होगा, तो बचेगा 100 और upon 2 करेंगे, तो क्या आजाएगा? 50 किस का value? तो AB plus BC plus CA का value आजाएगा, और 50 यहां option A में ही आपको देख रहा होगा, तो बस यह formula का use करना है, यह formula मैंने लिखा है कि वहला आपनो फिल लिए, तो देख रहे ना, जहां ना समझ में हैं, मुझे जरूर बताना है कि क्या नहीं समझ में आए, comment में, चालते हैं अगले question कियो, that is the next question, 6 question of the day, 6 number, यह क्या करता है, x plus 1 by 16x is equals to 1, then 64x cube plus 1 upon 64x cube क्या होगा, अब यहां तो 4 है नहीं, अगर 4 रहता तो मैं इसको कर देखता, तो इसको मैं क्या कर रहा हूँ, पूरे question को ही इधर भी 4 से multiply, और इधर भी 4 से multiply, तो यह हो क्या जाएगा, 4x plus 1 upon 4x, यूगि 4 यहां जाएगा, 4 4 यह 60 is equals to 4, अब बूच क्या रहा है, cube तो दोनों तरफ आप क्या कर दो, cube कर दो, जब cube करेंगे, तो यह क्या जाएगा, 64x cube plus 1 upon 64x cube plus 3, a b करेंगे, तो यह cancel हो जाएगा, और यहां क्या बचेगा, वापस से यही चीज़ बचेगा, यह बचेगा, यह बचेगा 4, और is equals to, यहां क्या हो जाएगा, 64, 64 यह 64, और 4 3 है, 12 होगा यहां माइनस होगा, तो यह क्या बचेगा 52, यह बचेगा 52, यह यहां में कैसे आया है, यह बचेगा जाने के लिए आप जान जाओ, कि 4x plus 1 upon 4x, मैं बचेगा फॉर्मूला यहां लेगे ताहूं, क्या होता है, a plus b ka whole q, क्या होता है, a q plus b q plus 3, और a b, और a plus b, इस फॉर्मूला का यूस करके, मैंने इस कोशिन को सॉल्व किया है, 52 is the answer, that means option c, चलते हैं next question, that is question number 7 of the day, अब 7 क्या कैता है, 4 to the power 4x plus 1 upon, is equal to 1 upon 64, तो यहां पर हमारे पास 4 option है, तो क्यों हैं इस 4 option को यह रखके देख लिए जाए, जब हाफ रखेंगे, तो हाफ रखेंगे तो यह 2 times में cancel होगा, 2 plus 1 3, यानि 4 to the power 3 क्या आना चाहिए 64, जबकि है यहां क्या, 1 upon 64, फिर मैं क्या रखता हूं, minus 1 रखता हूं, minus 1 रखूंगा, minus 4 plus 1, that means minus 3, और यह minus 1 रखने से यह क्या आंकर रहा, that means, कि इसका answer क्या हो जाएगा, minus पर देख लो कैसे, 4 और 4 into minus 1 plus 1 is equal to 1 upon 64, इसको solve करेंगे तो यह क्या आ जाएगा, 4 to the power minus 3, और इसको भी क्या लिसकते है, 4 to the power minus 3, option पर यह satisfy हो रहा है, that means कि option कौन सा होगा, C number, चाहते हैं अगले question क्यों, अब यह 8 क्या कहते हैं, अब यह 8 क्या कहते हैं, a is equal to 4x plus 1 upon x, then a plus 1 upon a is equal to, a की value मैं थोड़ा सा यह solve कर लेता हूं, तो यह क्या आ जाएगा, 4x square plus 1 upon x आ जाएगा, यह a का value आ गया, इसी चीच को मैंने LCM लिया है, और फिर यहां में क्या है, plus 1 upon a, ध्यान दो, तो इसको solve करने के रिए मैं क्या कर रहा हूं, ध्याने न, कि इसका LCM जब लेते हैं, तो यह क्या हो जाएगा, 4x cube, और plus में क्या हो जाएगा, x, यह चीच, अब 4x cube plus x यहां भी है, और यहां भी है, और non obvious भी है, और plus यहां पर क्या है, x square, देखो तो 8x square plus x square क्या हो जाएगा, 9x square, तो 9x square यहां है, यहां है नहीं, यहां है नहीं, none of this है नहीं, देखते हैं वह उता ही कि नहीं, 16x to the power 4, plus 9x square, और plus 1, तो यह वाला जो चीच है, किससे match कर गया, option 1 से, कि मैं अगर इधर लाँगा, तो यह 4x square, माइनस में 12x, और यहां पर अगर 2 है, 2, 2 जा 4 हो गया, तो 4, 3 जा, नहीं कि, plus का 9, यह एक चीच आया, देखो मैं 18 में से के बाद 9 को इधर लाया, और दूसरा 4y के साथ फिर वही काम कर रहा हूं, यहां कि, पीच में क्या है, plus है, 4y square, और माइनस में 12y, और प्लस का 9, यह second हो गया, और फिर plus, और नीचे क्या है, 4z square, ज़रा इस तीच को लेखो, कि यह मैंने क्या किया, सारे चीच को एक तरफ लाया, और इजी को च्टू क्या करती है, जीरो, तो यहां से यह हो क्या जाएगा, ज़रा इसको मैं solve करूं, तो यह एक formula है कि इसका, 2x-3 का whole square, यहां भी क्या है, फिर plus हो जाएगा, और यह क्या है फिर, 2y-3 का whole square, और फिर यहां पे plus है, यह क्या हो जाएगा, 2z का whole square, यह चीज आपका है, तो जब भी 3 चीज का square, और आपका is equals to, क्या हो 0, तो हर यह चीज को is equals to 0 कर सकते हैं, that means, कि अब मैं color change करके आपको यहां बता देता हूं, that means, कि इससे अगर x का value निकालें, तो यह क्या आजाएगा, 3 upon 2, यहां से निकालें, तो यह भी क्या आजाएगा, 3 upon 2, और यहां से निकालें, तो क्या आजाएगा, 2, और इस तीनों को मुझे क्या करना है, आपका plus कर देना है, यहां आपसे पूछ किया रहा है, x plus y plus z, तो अगर 3 upon 2, 3 upon 2 करेंगे, तो 6 upon 2, 2, that means 3 आजाएगा, 3 or 2 क्या हो जाएगा, 5, और यह एक minute, 2 z equals to 0 है, तो z का value यहां से क्या आजाएगा, z का value आएगा, 2 z equals to 0, तो z का value is 0, तो 3 upon 2, और 3 upon 2, यानि दोनों को add जब देंगे हम, तो यह 3 upon 2, 3 upon 2 किता हो जाएगा, 6 upon 2, that means 3 option number A, तो इस वे से इसको बनाना है, चलते हैं अगले question कियो, that is the next question, and this is the last question of my that series, तो यह question of the day है, इसको आप बनाना answer में, comment में, जलूर बताना कुछ है, और साथी साथ कितना time लिए आप में वह भी चीज़ बताना, दूसरी important part, कि please video को बहुत जादा स्यादा like करो, और share को रोपने दोस्तों के बीच, और अगले series का wait करो, कि यह अगला जो राने वाला होना है, वह बड़ा सा interesting सा एक series राने वाला हो, तो please उसको आप देखना, that's it for today, thank you.